आशुतोष जी का कमेंट है, बहुत अच्छा कमेंट है, इसके ऊपर आपका ध्यान होना चाहिए, उस पर मैं थोड़ा सा आपका टाइम भी लेना चाहूँगा बिकॉज़ ये क्वेश्चन ज़्यादातर लोगों के दिमाग में होना चाहिए। कह रहे हैं काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो थी, so thank you so much sir. Under performance किसके अगेंस्ट आप चेक करते हो, बेंचमार्क के या फिर कैटेगरी एवरेज के? देखिए अब काफ़ी सारे लोग जब मेरी वीडियो देखते हैं तो वो कहते हैं यार आप हमेशा कहते हो कि टॉप परफॉर्मिंग म्यूचुअल फंड ढूंढो, क्योंकि हम हमेशा टॉप परफॉर्मिंग म्यूचुअल फंड में तो नहीं रह सकते। आज हो सकता है जो निपॉन है बहुत अच्छे रिटर्न दे रहा है, आज हो सकता है क्वांट है जो बहुत अच्छे रिटर्न दे रहा है, लेकिन हम सबको पता है एक टाइम के बाद सारे म्यूचुअल फंड अंडर परफॉर्म करने ही लगते हैं। तो हमेशा top top performing mutual fund के अंदर हम कैसे रह सकते हैं, राइट? तो इस क्वेश्चन से उसका आपको आंसर मिल जाएगा कि भाई जब भी बात होती है अच्छे म्यूचुअल फंड्स की तो मेन क्राइटेरिया होता है बेंचमार्क, कैटेगरी नहीं, क्योंकि कैटेगरी में काफी म्यूचुअल फंड ऐसे होंगे जो एकदम से रिटर्न देना शुरू कर देंगे, एक साल के अंदर कैटेगरी में टॉप पे आ जाएंगे, लेकिन कंसिस्टेंसी उसके अंदर नहीं होती। जब भी हम म्यूचुअल फंड पिक करने की बात कर रहे होते हैं उस केस के अंदर आपको दो से तीन चीजें एटलीस्ट चेक करनी चाहिए, एटलीस्ट है, इसके आगे आप बहुत कुछ एनालाइज कर सकते हो, लेकिन मिनिमम अगर आप रिटर्न के हिसाब से ही जा रहे हो, पहले चीज जो पास रिटर्न होती है फ्यूचर के रिटर्न गारंटी नहीं करती, हर किसी को पता है, लेकिन बार बार बताना जरूरी है। एटलीस्ट आपको उस म्यूचुअल फंड के तीन साल, पांच साल और दस साल के रिटर्न जरूर चेक करने चाहिए कि वो जो म्यूचुअल फंड है क्या उसने रिटर्न में कंसिस्टेंसी दिखाई है या फिर नहीं। काफी सारे म्यूचुअल फंड होते हैं, एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको, भारत 22 ईटीएफ है, उसका आईसीआईसीआई ने एक म्यूचुअल फंड भी बना दिया है। अब उसने लास्ट एक डेढ़ साल के अंदर बहुत शानदार रिटर्न दिए, बिकॉज जो पीएसयू कंपनियां थी, गवर्नमेंट आई, गवर्नमेंट ने क्लीन अप करा और काफी अच्छे रिटर्न दिए, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन उसके बाद क्या है, अगर आप उससे पहले के, अ, उस म्यूचुअल फंड का रिटर्न देख लोगे, जब वो दो तीन साल पहले शुरू हुआ था तो उसने जीरो परसेंट इवन नेगेटिव में भी रिटर्न दिए थे। तो इससे हमें ये चीज समझ आ जाती है कि अगर आप कंसिस्टेंसी वाले म्यूचुअल फंड में जाते हो जहां पे बेंचमार्क को बीट किया जा रहा है, मैं कैटेगरी की बात नहीं करता बिकॉज कैटेगरी में आप कभी भी टॉप पिक नहीं कर सकते, एटलीस्ट आपका जो म्यूचुअल फंड है वो बेंचमार्क को बीट कर रहा है, इसका ये मतलब है वो अच्छा म्यूचुअल फंड है। बिकॉज अगर म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री के अंदर हजार म्यूचुअल फंड है ना, तो कम से कम 800 850 म्यूचुअल फंड ऐसे होंगे जो अपनी बेंचमार्क को भी बीट नहीं कर पाएंगे, और अगर आप उसमें फंस गए तो काफी ज्यादा दिक्कत हो सकती है। तो इसलिए सर जब भी आप बेंचमार्क की बात करते हो कि भाई अच्छा म्यूचुअल फंड है या बीट कर रहा है, उसमें हम बेंचमार्क बीट करने की बात करते हैं, कैटेगरी में टॉप पिक करने की बात नहीं करते, बिकॉज कोई भी इंसान कैटेगरी में टॉप पिक नहीं कर सकता, हर समय पे अच्छा नहीं कर सकता। तो जब भी अंडर परफॉर्मेंस की बात आएगी तो अंडर परफॉर्मेंस भी आप बेंचमार्क से कंपेयर करोगे, ना कि कैटेगरी से। करिश्मा जी का कमेंट आ रहा है, कह रही है क्या हमें सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर हमें म्यूचुअल फंड लेना चाहिए, प्लीज रिकमेंड। तो हम रिकमेंड कुछ भी नहीं कर सकते बिकॉज हम सेबी रजिस्टर्ड नहीं है, और यहाँ पे नॉर्मली लॉजिक से रिलेटेड बात करेंगे और देखेंगे कि इकोनॉमी लेवल पे चीजें कैसे काम कर रही है। देखिए जब भी आप बात करते हो ना गोल्ड की या सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड की, तो वहां पे ना एक बहुत ही अच्छा कोरिलेशन आपको देखने को मिलता है, काफी अच्छी खासी थ्योरी भी लिखी गई थी, तो उसके बारे में किसी और दिन बात करेंगे। लेकिन एक बहुत अच्छी चीज दिखती है, जब भी market के अंदर फेयर होता है, मतलब डर होता है market के अंदर, market नहीं चल रही होती है, इकोनॉमी में प्रॉब्लम आती है, तो उस केस के अंदर जो गोल्ड प्राइसेस हैं हमारे भागते हैं, जैसे 2020 में भागे, 21 में भागे, 22 में भागे। लेकिन अब यहाँ से कितने ज्यादा भागेंगे वो नॉर्मली रिटर्न देंगे जो आपको नॉर्मल देते हैं गोल्ड जो बॉन्ड होता है उसमें 2-3% आपको ज़्यादा मिल जाते हैं। लेकिन अगर आप रिटर्न की बात करते हो जहाँ पे आपका मैक्सिमम पैसा बनता है, उस केस के अंदर आपको इस समय पे Mutual Fund में जाना चाहिए। क्यों? जो गोल्ड है, जो सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड है, वो डेफिनेटली आपके पोर्टफोलियो का एक पार्ट हो सकता है। अगर आपको थोड़ा सेफ्टी चाहिए कि भाई मेरे को गोल्ड की इन्वेस्टिंग भी मिल जाएगी, मेरे को एक बॉन्ड भी मिल जाएगा उसी के साथ साथ। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म की बात करते हो या फिर आपने जो पास्ट रिटर्न देखे हैं गोल्ड से और आप उसी को देख करके कह रहे हो कि नहीं अब हमें गोल्ड में भी पोजीशन बिल्ड करनी चाहिए, तो जो पास्ट में रिटर्न मिले हैं वो रिटर्न फ्यूचर में अब मुझे नहीं लगता गोल्ड में आएंगे, अनटिल अनलेस इकोनॉमी में दोबारा कोई प्रॉब्लम हो। ऐसा भी क्यों होता है ये समझते हैं, थोड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये। पहले अमेरिका क्या कहता था कि भाई अगर मेरे पास 100 ग्राम गोल्ड है तो उसके ही इक्वल लेवल का मैं अपना जो डॉलर है वो प्रिंट कर सकता हूँ और वो बेच सकता हूँ। फिर जो इकोनॉमी हुई वो गोल्ड से हटा दी गई, उसने बोला भाई पेपर करेंसी है उसी के बेसिस पे चलेंगे। तो जो गोल्ड है ना वो एज अ कम्युनिटी काफी ज्यादा वैल्यू रखती है। तो जब भी प्रिंटिंग की बात आती है, जब भी नोट प्रिंटिंग की बात आती है, तो नोट तो कोई भी प्रिंट कर सकता है, लेकिन गोल्ड लिमिटेड है, गोल्ड की सप्लाई लिमिटेड है। इसी वजह से जब रुपीस की या पैसे की वैल्यू गिरती है, चाहे आप डॉलर ले लो, रूबो, अ, रूबल ले लो या फिर इंडिया या आईएनआर ले लो, उस केस के अंदर आपको गोल्ड की वैल्यू बढ़ जाती है because वो लिमिटेड क्वांटिटी में है और वो रियल एसेट है। जो आपके हाथ में पेपर करेंसी है वो एक रियल एसेट नहीं है, वो गवर्नमेंट के, आ, मान लो विश्वास के ऊपर आप कर रहे हो सारा का सारा काम, तो ये चीज़ होती है। तो ये थोड़ा टॉपिक से हटके था, लेकिन I hope आपको ये सब समझ के मजा आएगा। और अगर इससे रिलेटेड और ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस भी पसंद आती है तो आप कमेंट कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से अगर हम, आ, Mutual Fund में बात करें, ग्रोथ की बात करें, तो इस समय पे stock market के अंदर इन्वेस्ट करने का सेंस बनता है नेक्स्ट 1 से 1.5 साल, 2 साल मैक्सिमम लेवल पे। उसके बाद आप जरूर गोल्ड के अंदर दोबारा से शिफ्ट कर सकते हो because bull run आने वाला है, इवन Bull_run है इस समय पे, market अच्छा परफॉर्म कर रही है, तो आपको क्यों इस समय पे लो ग्रोथ वाले एसेट के अंदर जाना है। तो इसी वजह से इस समय पे मेरे ख्याल से इवन मिड कैप का भी नहीं, लार्ज कैप का कोई भी अच्छा Mutual Fund काफी अच्छे तरीके से काम करेगा। और मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाई है जिसमें अगर आप डायरेक्ट इन्वेस्टिंग करना चाहते हो तो कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जिसके अंदर इस समय पे काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी दिख रही है, तो आप वो भी जाकर के देख सकते हो, उससे भी आइडिया मिल जाएगा। तो अगर मैं आपकी जगह होता तो डायरेक्ट इन्वेस्टिंग करता, लमसम करता लार्ज के अंदर, ना कि, अ, गोल्ड के अंदर इस समय पे। मैं अशोक शर्मा जी का क्वेश्चन है, कह रहे हैं हेलो सर। तो हेलो सर, कैसे हैं आप? I hope आप अच्छे होंगे। इनकी एज 58 के आसपास है, रिटायर हो चुके हैं, 15 लाख के आसपास इन्होंने इन्वेस्ट करा हुआ है quant small cap, Nippon India small cap, quant quantamental fund के अंदर इक्वल रेशियो के अंदर। कह रहे हैं 1 से 2 साल के अंदर हो सकता है 15 लाख रुपए और इन्वेस्ट करेंगे, फिर एसडब्ल्यूपी करेंगे 25 के के आसपास की नेक्स्ट 3 साल के बाद। तो क्या लगता है, क्या सही डायरेक्शन है या फिर नहीं है? तो सर देखिए, सबसे पहली चीज आ जाती है रिस्क। आपने खुद भी बोल दिया कि आप रिस्क ले सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जब market चढ़ रही होती है तो रिस्क लेने में ऐसा कोई दिक्कत नहीं होती, तो आप रिस्क कितना भी ले लो काफी अच्छा लगता है because हमारे रिटर्न अच्छे बनते हैं। लेकिन जो भी आपका पैसा जा रहा है ना, ये बहुत बहुत ज्यादा एग्रेसिव एसेट के अंदर जा रहा है। दो चीज इसके अंदर जो सही नहीं है मेरे हिसाब से कि आपने क्वांट के ही दो अलग Mutual Fund खरीदे हैं, क्वांट क्वांटामेंटल और QUANT_SMALL_CAP। अगर आप देखोगे तो जो दोनों फंड हैं उनकी investment strategy ऑलमोस्ट आपको सिमिलर देखने को मिलेगी, लेकिन अगर आप देखोगे कि जो स्मॉल कैप है उसमें मैक्सिमम पैसा आपका स्मॉल, स्मॉल कैप में जाता है, जो क्वांटामेंटल है उसके अंदर आपको मोमेंटम वाली कंपनियां मिलती है जो भाग रही होंगी, उसके अंदर पैसा जाएगा।
तो मेरे हिसाब से सर अगर आप एक रिटायर्ड पर्सन हो जहाँ पे आपको थोड़े पैसे की जरूरत पड़ेगी, आप एसडब्ल्यूपी करना चाहते हो, तो मेरे हिसाब से इससे जो भी आप नेक्स्ट पैसा डालने वाले हो, जो भी आपका नेक्स्ट पैसा आएगा, वो पैसा थोड़ा सा सेफ एसेट के अंदर जाना चाहिए, जैसे किसी भी बैलेंस फंड के अंदर चला जाए या फिर एक लार्ज कैप के म्यूचुअल फंड में चला जाए तो ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। इवन इस पोर्टफोलियो के अंदर से भी आपका कुछ पैसा मेरे हिसाब से बैलेंस फंड या फिर लार्ज कैप के म्यूचुअल फंड में जाना चाहिए, बिकॉज पहली चीज़ market इस समय पे ऑल टाइम हाई के आसपास है, तो आपने जो भी पैसा डाला होगा उसके ऊपर काफ़ी अच्छा रिटर्न आपका ऑलरेडी बन चुका होगा। ये तो होगी पहली चीज़। दूसरी चीज़, लार्ज कैप के अंदर रैली आने की उम्मीद ज़्यादा है। तीसरी चीज़, एक म्यूचुअल फंड की मतलब एक एएमसी के अगर आपके पास बहुत सारे म्यूचुअल फंड हो जाते हैं ना, तो आपको ओवरलैपिंग बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, जो मुझे लगता है आपके पोर्टफोलियो में देखने को आपको मिलेगी। तो मेरे हिसाब से इस समय पे QUANT_SMALL_CAP या फिर क्वांट क्वांटामेंटल में से कोई सा भी एक म्यूचुअल फंड निकाल करके जो भी आपको लगे उसके उसके अलावा आप एक लार्ज कैप ले सकते हो। तीसरी या चौथी चीज मैं काउंट भूल गया, जब भी आप एस, आ, जब भी आप एसडब्ल्यूपी की बात करते हो, सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान की बात करते हो, तो उस केस के अंदर अगर आपका जो म्यूचुअल फंड है वो सेफ एसेट है तब तो अच्छे तरीके से काम करता है, अदरवाइज आप बहुत बड़े ब्लंडर में फंस सकते हो, क्योंकि आप मान लो market ऊपर जा रही है तो आपके एनएवी काफी अच्छे तरीके, तरीके से बिकेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं, ये अच्छी बात है। लेकिन जब market नीचे आएगी तो स्मॉल कैप जितने भी हैं वो सारे के सारे ज्यादा पिटेंगे। उस केस के अंदर अगर आप एसडब्ल्यूपी करते रहोगे तो जो आपके रिटर्न है वो तो पहली चीज मर चुके होंगे, दूसरी चीज आपकी जो एनएवी है वो भी ज्यादा बिकेगी। तो उस केस के अंदर जो आपका एग्रेसिव नेचर है एसडब्ल्यूपी के केस के अंदर वो आपको बैकफायर करेगा डेफिनेटली। तो इसी वजह से जो आपका पोर्टफोलियो है, अगर आप एसडब्ल्यूपी करना ही चाह रहे हो, तीन साल के बाद करना चाह रहे हो, तो जब भी आप एसडब्ल्यूपी प्लान करोगे उससे एक साल पहले एटलीस्ट आपका जो मिनिमम अमाउंट है फोर्टी परसेंट के आसपास जो भी आपका पैसा है वो आपको एक लार्ज कैप या फिर एक बैलेंस म्यूचुअल फंड के अंदर या फिर एक हाइब्रिड म्यूचुअल फंड के अंदर शिफ्ट करना चाहिए, जहां से आप एसडब्ल्यूपी करते रहोगे और पैरेलली जो आपकी एग्रेसिव म्यूचुअल फंड है जो कि स्मॉल कैप कैटेगरी के हैं वो चलते रहेंगे। तो एसडब्ल्यूपी इनेबल करना आप हाइब्रिड फंड के अंदर या लार्ज कैप फंड के अंदर एसडब्ल्यूपी भी आप ज्यादा देर तक कर पाओगे और वहीं पे जो ग्रोथ है वो भी आप ला पाओगे स्मॉल कैप से। तो इस तरीके का पोर्टफोलियो में डिवाइड करता अगर मुझे दो तीन साल के अंदर एसडब्ल्यूपी भी करना होता। स्मॉल कैप में बहुत ज्यादा पोजीशन है, मेरे हिसाब से थोड़ी सी कम करनी चाहिए। अगर आप एग्रेसिव भी हो तो भी आपका सिक्सटी परसेंट मेरे हिसाब से स्मॉल कैप में जाए बहुत है। इससे ज्यादा अगर आप जाओगे तो आप बहुत ही ज्यादा एग्रेसिव जा रहे हो, पैसे के साथ बहुत ज्यादा रिस्क ले रहे हो और इतना रिस्क ले रहे हो, और अगर आपके पास कोई दिक्कत आ जाती है बिकॉज market गिरेगी तो ये सारे फंड ज्यादा गिरेंगे, उस केस में आपको काफी ज्यादा जो रिटर्न है उसमें लॉस होता हुआ दिख सकता है। सर शगु सर का क्वेश्चन आ रहा है, लेकिन इससे काफी कुछ सीखने को मिलेगा हमें। ये कह रहे हैं hi sir please review my mutual fund portfolio, एक साल पुराना इनका पोर्टफोलियो है और लंबे समय तक इन्वेस्ट करना चाहते हैं। अगर आप इनके फंड देखोगे तो एसबीआई कॉन्ट्रा, एसबीआई मैग्नम है, आईसीआईसीआई पोटेंशियल है, ना, नावी का नैस्डैक है, ICICI potential Bharat twenty two ETF, FOF है जिसके बारे में हमने पिछले क्वेश्चन में ही बात करी थी, क्वांट है, एसआईपी कर रहे हैं ये। मतलब सर देखिए सबसे पहली चीज जो दिक्कत है इसको थोड़ा प्लीज नेगेटिव वे में मत लेना, बिकॉज ये सबके लिए काफी अच्छा होगा सीखने के लिए। सबसे पहले जो भी आपका पोर्टफोलियो है उसके अंदर तीन या मैक्सिमम चार म्यूचुअल फंड होने चाहिए। पहली चीज इससे फायदा होगा कि आप आसानी से ट्रैक कर पाओगे, दूसरी चीज फायदा होगा कि आपको मोमेंटम मिलेगा, तीसरी चीज फायदा होगा आपका पोर्टफोलियो में कॉन्सेंट्रेशन मिलेगा, ताकि आपके जब रिटर्न बनेंगे ना तो कम, कम से कम एक अच्छे रिटर्न बन जाए।
वहीं पे अगर आप इतने सारे म्यूचुअल फंड लोगे तो पहली चीज़ आप ट्रैक नहीं कर पाओगे। जैसे भारत एफओएफ है, आपने पैसा बना दिया इसके अंदर, आप कह रहे हो कि भाई बहुत सारा पैसा बन गया मेरा, अब तो मजा आ गया, लेकिन अब हो सकता है कुछ टाइम के बाद वो चलना बंद करेगा। जैसे मैंने पिछले कमेंट के अंदर ही बताया, आप जरूर उसको सुन सकते हो, सिमिलर पॉइंट ऑफ व्यू रहने वाला है। तो इस ओवरऑल पोर्टफोलियो के ऊपर एक व्यू बनाना थोड़ा सा मुश्किल है, बिकॉज पोर्टफोलियो बहुत ही क्लटर्ड इस समय पर दिख रहा है, मतलब काफी ज्यादा मिक्स एंड मैच दिख रहा है। तो आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है वो अभी समझ नहीं आ रहा है। तो जो भी आपको म्यूचुअल फंड पसंद आते हैं उसके अंदर से दो या तीन ले लो, small cap, mid cap, flexi cap और जो भी पसंद आते हैं। अगर आपको रिस्क कम लेना है तो फ्लेक्सी कैप और लार्ज कैप में थोड़ा पैसा ज्यादा डालो, सिक्सटी परसेंट के आसपास। बाकी का जो आपका फोर्टी परसेंट बचा है, ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट इस मिड और स्मॉल कैप में डाल दो। वहीं पे ज्यादा एग्रेसिव लेना है तो आपका फिफ्टी परसेंट के आसपास स्मॉल कैप में चला गया, twenty five twenty five percent mid cap और फ्लेक्सी कैप के अंदर चला गया। तो इस, इस तरीके से एक पोर्टफोलियो काफी अच्छा बन सकता है। तीसरी और लास्ट चीज जो मैं बताना चाहूंगा सर, इस समय पे जो पोर्टफोलियो साइज है वो आपका डिसेंट है, अच्छा है, लेकिन इस समय पे इतने सारे म्यूचुअल फंड में दिमाग ना लगा करके तीन चार म्यूचुअल फंड लो। डेफिनेटली हो सकता है मेरा एक व्यू कम आएगा बिकॉज आप मेरे सब्सक्राइबर हो, लेकिन इससे क्या होगा, आपकी ग्रोथ अच्छी होगी, आप इस समय पे पैसे कमाने में फोकस कर सकते हो। तो और इसको इग्नोर कर सकते हो, आप बोलोगे भाई फालतू की बात कर रहे हो, लेकिन मेरा काम है कि मेरे को जो चीज़ गाइडेंस नहीं मिली इनिशियल लेवल पे वो मैं दूँ। तो मेरे हिसाब से तीन चार म्यूचुअल फंड काम करेंगे, ये पोर्टफोलियो काम नहीं करेगा। बहुत सारे म्यूचुअल फंड है सर, इससे बहुत बड़ा पैसा बनाना मुश्किल है। अगर आप इतने सारे म्यूचुअल फंड के साथ जाओगे तो आपके ऑन एन एवरेज वही बारह तेरह परसेंट के रिटर्न आएंगे, इससे ज्यादा नहीं आ सकते। सादिक सर का क्वेश्चन है, कह रहे हैं सर डीएसपी स्मॉल कैप के अंदर मैंने इन्वेस्ट कर रहा हूँ पंद्रह सोलह साल के लिए, कैसा रहेगा? सर देखिए, अभी के लिए तो डीएसपी बहुत बुरा है। अभी के केस के अंदर जो डीएसपी है वो अंडर परफॉर्म कर रहा है काफी लंबे समय तक, और जो रिटर्न है उसमें भी कंसिस्टेंसी नहीं है। तो आप जब कमेंट करते हो कि भाई मेरे को पंद्रह साल बीस साल के लिए इन्वेस्ट करना है, तो उस केस के अंदर ना एक एटलीस्ट ऐसा म्यूचुअल फंड लो आप जो मतलब तगड़ा ना हो, मैं मान लेता हूँ फर्स्ट रैंक पे ना आ रहा हो, लेकिन एटलीस्ट उसके जो रिटर्न है वो कंसिस्टेंट हो। जैसे अगर आप टाटा अगर आप टाटा देखते हो तो टाटा के अंदर आपको रिटर्न एटलीस्ट कंसिस्टेंट देखने को मिलेंगे। अगर आप निपॉन देखते हो तो कंसिस्टेंट आपको रिटर्न देखने को मिलेंगे। एचडीएफसी देखते हो तो कंसिस्टेंट रिटर्न आपको देखने को मिलेंगे। तो जब पंद्रह बीस साल की बात आती है ना तो एक ब्रांड के साथ जाना फायदेमंद होता है, जहां पर रिटर्न एटलीस्ट कंसिस्टेंट आपको देखने को मिलते हैं। डीएसपी के अंदर रिटर्न कंसिस्टेंट इस समय पे नहीं दिख रहे हैं। तो मेरे हिसाब से सही है, म्यूचुअल फंड में ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एक ठीक ठाक सा म्यूचुअल फंड है। लेकिन अगर आप पंद्रह साल के लिए जा रहे हो तो मेरे हिसाब से एक कोई दूसरा म्यूचुअल फंड काफी काफी अच्छा हो सकता है। लेकिन क्या अभी बेच करके स्विच करना चाहिए? डेफिनेटली नहीं, ये टाइम नहीं है कोई भी म्यूचुअल फंड बेचने का। इस समय पे जिसके पास भी Underperforming Mutual Fund है, शिद्दत से बैठा रहो, कुछ भी बेचने की जरूरत नहीं है, रिटर्न आएगा उस समय पे एग्जिट करके एक अच्छे म्यूचुअल फंड में हमें शिफ्ट करना चाहिए। पंद्रह सोलह साल के सर, पंद्रह सोलह साल के लिए सर मैं डीएसपी के साथ नहीं जाता। जो मैंने बाकी के स्मॉल कैप के म्यूचुअल फंड या ब्रांड के नाम लिए, एएमसी का नाम लिया, मैं उनमें से कोई भी एक पिक कर सकता है, बिकॉज कंसिस्टेंसी मुझे उन सब में दिखती है। क्रिकेट प्रसाद सर का क्वेश्चन आ रहा है, कह रहे हैं कि सर मेरे पोर्टफोलियो देख के बताइए इसमें ओवरलैपिंग कितनी है। सबसे पहला है Nippon India small cap, Tata large and mid cap, HDFC balance advantage, Nippon India small cap fifty, grow total market index, इसके बारे में नहीं पता मुझे। इन सब में दो दो हजार की एसआईपी ये कर रहे हैं। तो मेरे हिसाब से निपॉन इंडिया अच्छा है, Tata large and mid cap अच्छा है, तो इसमें तो कोई ओवरलैपिंग देखने को नहीं मिलेगी, शायद एक आधी परसेंट के देखने को मिले तो इसको इग्नोर किया जा सकता है।
H D F C balance fund जो हाइब्रिड फंड है, इसके अंदर आपको ओवरलैपिंग देखने को मिलेगी करीब करीब 20 से 22% के आसपास टाटा के लार्ज कैप और मिड कैप के साथ, बिकॉज बैलेंस फंड जो होता है वो लार्ज कैप के अंदर इन्वेस्ट करता है और लार्ज कैप में लिमिटेड ही कंपनियां हैं जो कि एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिटर्न दे सकती हैं और अच्छे रिटर्न दे सकती हैं, तो इसीलिए यहाँ पे आपको ओवरलैपिंग ज़्यादा देखने को मिलेंगे, लेकिन फंड ये भी बहुत अच्छा है। इसके साथ बात करते हैं Nippon India small cap 250 index की। बन गए पैसे इसके अंदर जितने बनने चाहिए थे, एक अच्छा खासा स्विंग लेना था जो हमने आई थिंक डिस्कस भी किया था, तो हो चुका है इसका सारा का सारा काम, एक अच्छा रिटर्न बन चुका है। अब यहाँ से इस, अ, जो फंड है, इंडेक्स फंड जो है, इसके अंदर थोड़ा सा रिस्क बढ़ता जा रहा है। एक्सट्रीमली लॉन्ग टर्म का पॉइंट ऑफ व्यू है आपका तो, तो चलो फिर भी ठीक है, बट इंडेक्स फंड जैसे मैंने आपको उस वीडियो में भी एनालिसिस करके बताया है, इंडेक्स फंड ने 10 साल के अंदर आपको बहुत ही खास रिटर्न नहीं दिए हैं, बिकॉज जो इंडेक्स है वो गिरता बहुत ज़्यादा है स्मॉल कैप का, तो इस समय पे इसके अंदर एसआईपी मेरे हिसाब से नहीं भी करोगे तो चलेगा और डेफिनेटली ये फंड भागेगा, लगेगा कि हाँ भी भाग रहा है, लेकिन इस समय पे आप एसआईपी रोक भी सकते हो, एग्जिट भी कर सकते हो, मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है, मतलब एग्जिट इन द सेंस 1 से 1.5 साल के बाद, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के लिए मुझे नहीं लगता कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिटर्न देगा। इंडेक्स फंड हमें तब लेना चाहिए मेरे हिसाब से जब एटलीस्ट वो आपको गिरे हुए प्राइस पे मिले, ऑल टाइम हाई पे नहीं मिले। स्पेशली हम बात करेंगे लार्ज कैप की उस केस के अंदर। टोटल की पता नहीं मुझे सर, 2000 की एसआईपी कर रहे हो तो मेरे हिसाब से ठीक है सर, फंड्स आपके काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, आप कम एग्रेसिव हो, ज़्यादा कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हो, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं। तो पोर्टफोलियो आपका अच्छा है। ग्रो टोटल का मुझे पता नहीं सर, तो मैं उसके बारे में अभी कुछ कमेंट नहीं कर सकता। राहुल सर का कमेंट आ रहा है, कह रहे हैं कि sir can you please tell me what the official website for quant and app for mutual fund. Sir देखिए, ऑफिशियल वेबसाइट से आप खरीदो मत खरीदो, एग्जैक्टली कोई मेजर फर्क पड़ता नहीं है। आप किसी भी डायरेक्ट इन्वेस्टिंग, जब भी आप म्यूचुअल फंड खरीदते हो तो म्यूचुअल फंड का पूरा नाम आता है, जैसे quant large cap direct mutual fund, तो ये हो गया डायरेक्ट फंड। यहाँ पे आपको कोई भी एक्सपेंस रेशियो नहीं देना पड़ेगा, मतलब देना पड़ेगा, वो जो डिस्ट्रीब्यूटर होता है उसका एक्सपेंस रेशियो आपका बच जाएगा। अगर आप देखोगे quant large cap regular fund, उस केस के अंदर आपको डिस्ट्रीब्यूटर को पैसा देना पड़ेगा। तो अगर आप उनकी वेबसाइट से खरीदो या किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट से खरीदो तो कोई मेजर फर्क नहीं पड़ता। लेकिन क्वांट, अगर आप क्वांट डालोगे तो सबसे पहली जो वेबसाइट आती है वो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। क्वांट अगर आप प्ले स्टोर पे या फिर एप्पल स्टोर के ऊपर डालोगे तो भी पहली जो ऐप आती है वो उनकी ऑफिशियल ऐप ही है, तो देख सकते हो। बट ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, आप क्वांट से ना खरीद करके किसी और ऐप के थ्रू भी खरीदोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बिकॉज जो आपका पैसा है वो पूरा पूरा क्वांट के पास ही जाने वाला है। तो अगर वो ऐप बंद भी हो जाता है उसके बावजूद आपका जो पैसा है वो सेफ रहने वाला है, बिकॉज आप क्वांट के पास जाके बोलोगे कि भाई ये मेरी कस्टमर आईडी है, आप यहाँ से मेरे को अपना जो भी मेरा investment है उसको विड्रॉ करना है क्योंकि ऐप बंद हो चुका है, तो वहाँ पे आपको सपोर्ट मिल जाता है। तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात होती नहीं है सर। प्रतीक जी का कमेंट आ रहा है, कह रहे हैं कि मेरे पास काफी सारे मिड कैप के फंड है, जैसे इनके पास है क्वांट मिड कैप और मोतीलाल, इनकी मदर के पास है H D F C mid cap and Nippon India का मिड कैप म्यूचुअल फंड, और इनकी जो वाइफ है वो भी इन्वेस्ट करना चाह रही हैं। तो वो कह रहे हैं कि क्या करना चाहिए, क्या मुझे इन्हीं सब में से किसी म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट कर देना चाहिए अपने वाइफ के नाम पर भी, या फिर मुझे डाइवर्सिफाई करने के लिए कोटक इमर्जिंग म्यूचुअल फंड या एस बी आई मैग्नम में से कोई लेना चाहिए। तो आप क्या सजेस्ट करते हो कि भाई जो डायरेक्टली मेरे पास है उन्हीं में से इन्वेस्ट कर दूं या फिर किसी और में करें? सर देखिए, सबसे पहले आपको इस पर्सपेक्टिव से सोचना होगा कि अगर आपने कोई म्यूचुअल फंड लिया है तो आपने बहुत एनालिसिस करी होगी उसके ऊपर। अब अगर आप सारे पोर्टफोलियो को अकेले मैनेज करने वाले हो तो आपको सारे म्यूचुअल फंड को खुद ही ट्रैक करना पड़ेगा। तो उस केस के अंदर मेरे हिसाब से अगर घर का ही पैसा है, सारे के सारे एक ही जगह पे पैसा डाल रहे हैं, टैक्स बचाने के लिए ये चीज़ अगर आप कर रहे हो तो मेरे हिसाब से जो भी पोर्टफोलियो के अंदर अच्छे म्यूचुअल फंड है, जो आपके म्यूचुअल फंड है जिसमें आपने ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा एनालिसिस करी हुई है, उसके अंदर जाना चाहिए। रही बात डाइवर्सिफिकेशन पर्पस की, तो आप इस तरीके से प्लान कर सकते हो कि मान लो आपने मिड कैप के अंदर पोजीशन काफ़ी अच्छी बिल्ड करी हुई है, तो आप अपनी वाइफ के पोर्टफोलियो के अंदर लार्ज कैप की पोजीशन थोड़ी सी ज़्यादा बिल्ड कर सकते हो, तो इससे आपका ओवरऑल डाइवर्सिफिकेशन काफ़ी अच्छा हो सकता है। लेकिन अगर आप बोलते हो कि इसमें मिड कैप ये है, उनके में मिड कैप ये है, मेरे में मिड कैप ये है, तो उस केस के अंदर आप श्योर नहीं हो कि कौन सा मिड कैप चलेगा या जो आपने म्यूचुअल फंड पिक करा है वो म्यूचुअल फंड अच्छा है या फिर नहीं है। ओवरऑल जो आपके म्यूचुअल फंड जो आपने पिक करे हुए हैं वो अच्छे हैं, इवन जो आप सजेस्ट कर रहे हो वो म्यूचुअल फंड भी अच्छे हैं, लेकिन सारी नाव पे हमारे पैर रखने की जरूरत नहीं होती। बिकॉज अगर मैं कोलैब कर दूँ सारे के सारे म्यूचुअल फंड एक पोर्टफोलियो के अंदर, बिकॉज आप एक फैमिली का पार्ट हो, तो एवरेज रिटर्न आपके आ जाएंगे, क्योंकि हो सकता है दो म्यूचुअल फंड चल जाए, दो म्यूचुअल फंड ना चले। अब आप ये भी बोलोगे कि भाई हो सकता है मेरे म्यूचुअल फंड नहीं चल रहा, मेरी वाइफ, मेरी वाइफ का पोर्टफोलियो काफी अच्छा चले। उस वे में देखोगे तो एवरेज रिटर्न अगर मैं तीनों का पोर्टफोलियो मिला दूंगा तो फिर भी आपके एवरेज रिटर्न एवरेज ही आने वाले हैं, क्योंकि उस केस के अंदर आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिटर्न नहीं ले सकते। अगर आपका जो टास्क है, आपका जो बेट है कि भाई कौन चलेगा, कोटक इमर्जिंग नहीं चलता, तो उस केस में आपके ज्यादा रिटर्न बनेंगे। वहीं पे, पे आप कहते हो कि भाई कौन नहीं चलेगा लॉन्ग टर्म में, तो उस केस में आपके रिटर्न कम बनेंगे। लेकिन ऑन एन एवरेज अगर आप एक म्यूचुअल फंड के साथ जाओगे तो मेरे हिसाब से काफी अच्छा रहता है। हर पोर्टफोलियो में अलग म्यूचुअल फंड होने की जरूरत नहीं है अगर आप एक फैमिली मेंबर हो। हाँ, ये पॉसिबल है कि काफी सारे लोग होते हैं जो कहते हैं ये भाई मेरा, मेरी investment है तो मेरा पैसा है, मैं लूंगा, तो उस केस के अंदर आप जरूर देख सकते हो कि भाई आप एस बी आई मैग्नम ले सकते हो उस केस के अंदर, क्योंकि एस बी आई मैग्नम भी काफी ज्यादा अच्छा है। तो सीधे-सीधे तौर पे बताऊं, इसका कंक्लूजन अगर आपकी जगह मैं होता तो जो मेरे पोर्टफोलियो के अंदर म्यूचुअल फंड होता ना, जो अच्छा परफॉर्म कर रहा होता, वही मैं सबको दे, दे, आ दिलवा देता। लेकिन उस केस के अंदर मुझे ये पता है कि भाई पोर्टफोलियो अच्छा है, अगर मैं चेंज करूंगा तो मैं सबको बता सकता हूँ। हर किसी के म्यूचुअल फंड के ऊपर मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत या बहुत ज़्यादा एनालिसिस नहीं करना पड़ेगा। और अगर मेरी बेट अच्छी होती है, म्यूचुअल फंड बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, तो मेरे रिटर्न भी अच्छे बनेंगे, क्योंकि हो सकता है वहाँ पे क्वांट चल रहा है, यहाँ पे एसबीआई नहीं चल रहा, तो रिटर्न आपके कम पड़ जाएंगे। गलती से आपकी वाइफ का म्यूचुअल फंड नहीं चला ना, तो आपको तो मारेंगे मारेंगे, बोलेंगे भाई किसके यूट्यूब चैनल देखते हो आप जिससे आप ये सारी चीजें पूछ के आते हो। तो उस केस के अंदर मेरे हिसाब से कि एक म्यूचुअल फंड, एक कैटेगरी का म्यूचुअल फंड जो आपके पास है, मैं कहता हूँ एक अपना म्यूचुअल फंड, एक अपनी मदर का म्यूचुअल फंड, दोनों को मिला करके उनको दे दो कि भाई ये दोनों म्यूचुअल फंड है, best mutual fund है, जो भी आपको उस समय पे लग रहे हैं और जो भी सस्ते प्राइस से मिल रहे हैं, जिसका पीई कम है, वो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। हर पोर्टफोलियो के लिए अलग मिड कैप की जरूरत नहीं है सर मेरे हिसाब से एटलीस्ट। तो ये कुछ क्वेश्चन है जो मुझे आज के लिए पिक करने थे। अगर आपका क्वेश्चन भी पिक नहीं हुआ है तो इसका मतलब ये है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर वीडियो को लाइक नहीं कर रहे या फिर आप लेटेस्ट वीडियो पे कमेंट नहीं कर रहे। बिकॉज ये जितने भी क्वेश्चन मैंने पिक करे हैं ये सारे सारे लेटेस्ट वीडियो के कमेंट सेक्शन से पिक करे हैं और इसके बाद मैं नेक्स्ट वीडियो पर जाता हूँ। तो इसी वजह से हर वीडियो पे कमेंट करना जरूरी है ताकि आपका क्वेश्चन हाईलाइट हो जाए, चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी हो जाता है। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.